स्वाद में मीठा शहद आपको कई तरह की स्वास्थ्य संबंधित बीमारियों से बचा सकता है। इसमें कई तरह के पोषक तत्व मौजूद होते हैं, जो शरीर के लिए बहुत ही ज़रूरी होते हैं। ये कई समस्याओं में दवा के रूप में काम करता है। तो आइए जानते हैं, अगर आप नियमित रूप से रोज़ाना शहद का सेवन करते हैं तो आपको क्या-क्या फायदे हो सकते हैं। ये वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए इस वीडियो को आप शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखें। नंबर एक, शहद सेहत के लिए वरदान होता है। शहद के अंदर calcium, copper, potassium, manganese, zinc जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं। एंटीऑक्सीडेंट गुणों से भरपूर शहद इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाने में मदद करता है। नंबर दो, आयुर्वेद में शहद को सेहत का खजाना माना जाता है। औषधीय गुणों से भरपूर शहद आपको कई गंभीर समस्याओं से बचा सकता है। यह स्वादिष्ट होने के साथ-साथ सेहत से भरपूर होता है। सदियों से लोग कई तरह की स्वास्थ्य संबंधित समस्याओं को कम करने के लिए शहद का इस्तेमाल घरेलू उपचार के तौर पर करते हैं। इसमें calcium, copper, potassium, manganese, zinc जैसे तमाम पोषक तत्व पाए जाते हैं। ये वजन को कम करने के साथ-साथ बीमारियों को कंट्रोल करने में आपकी मदद कर सकता है। नंबर तीन, खांसी को कम करने में मददगार होता है। शहद में एंटी इंफ्लेमेटरी गुण पाए जाते हैं, जो खांसी को शांत करने में मदद करता है। अगर आप लगातार खांसी से परेशान हैं तो ऐसे में आप शहद की मदद ले सकते हैं, जो कि आपकी काफ़ी मदद कर सकता है। एक चम्मच शहद में हल्दी और थोड़ा सा अदरक का रस मिलाकर दिन में तीन बार पिए, इससे खांसी की समस्या जड़ से खत्म हो जाती है। नंबर चार, हृदय स्वास्थ्य में सुधार करता है। शहद एंटीऑक्सीडेंट गुणों से भरपूर दिल की सेहत के लिए काफ़ी फायदेमंद होता है। इसमें मौजूद प्रोपोलिस, कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड के स्तर को बेहतर बनाने में मदद करता है। लेकिन अगर आपको हाई कोलेस्ट्रॉल की समस्या है तो एक्सपर्ट से सलाह लेकर ही डाइट में आप इसे शामिल कर सकते हैं। नंबर पाँच, शहद रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। शहद में एंटीऑक्सीडेंट और एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं, जो इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाने में मदद करते हैं। इससे आप कई तरह के संक्रमण और बीमारियों से बच सकते हैं। नंबर छह, शहद पाचन तंत्र को स्वस्थ रखने में सहायक होता है।
जिन लोगों को पाचन संबंधित समस्या है, उसके लिए शहद रामबाण होता है। पाचन को दुरुस्त रखने के लिए आप नाश्ता करने से पहले एक कप गर्म पानी में एक चम्मच शहद और नींबू का रस मिलाकर पी सकते हैं। इससे आपको काफ़ी फायदा मिलेगा। नंबर सात, शहद नींद के लिए बेहतर होता है। रात में अच्छी नींद के लिए आप शहद का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए बस एक गिलास गर्म दूध में एक चम्मच शहद मिलाएं और इसे पी लें। ऐसा करने से आपको सुकून भरी नींद आ सकती है। नंबर आठ, शहद वजन घटाने के लिए कारगर उपाय है। शहद मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करता है, जिससे वजन कम होने में मदद मिलती है। इसके अलावा यह भूख को भी कंट्रोल करता है, जिससे ज़्यादा खाने से बच सकते हैं। अगर आप वजन कम करना चाहते हैं तो रोज़ाना सुबह एक गिलास गुनगुने पानी में शहद और नींबू का रस मिलाकर पी सकते हैं। यह ड्रिंक वजन को कंट्रोल करने में मददगार साबित हो सकता है। नंबर नौ, शहद स्किन को मुलायम बनाए रखता है। शहद एंटीऑक्सीडेंट गुणों से भरपूर होता है। यह एक नेचुरल मॉइस्चराइज के रूप में काम करता है। आप इसे स्किन केयर रूटीन में ज़रूर शामिल करें। इसके इस्तेमाल से ड्राई स्किन की समस्या से राहत पा सकते हैं। नंबर दस, आप रोजाना चेहरे पर शहद से मसाज करें और करीब पंद्रह मिनट बाद पानी से धो लें। इसके अलावा आप इसका उपयोग घुटने, फटे होठों को मुलायम करने के लिए भी कर सकते हैं। दोस्तों, अगर हम बात करें AWPL के द्वारा तैयार किया गया शहद इको आरोग्यम मल्टीफ्लोरा हनी, उसकी कीमत की, तो AWPL शहद की एमआरपी प्राइस एक हजार एक सौ चार रुपये होती है। डीपी प्राइस आठ सौ उनचास रुपये होते हैं। सेल पॉइंट मिलते हैं चार। दोस्तों, अगर आप ये प्रोडक्ट अपने घर पर मंगवाना चाहते हैं तो स्क्रीन के ऊपर हमारे नंबर चल रहे हैं, इसके ऊपर आप हमें कॉल करें। हमारे सभी प्रोडक्ट की होम डिलीवरी उपलब्ध है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को ऑन कर दें, ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करें तो उसकी जानकारी सबसे पहले आपको मिले। धन्यवाद।